ये तो मान लो कि ये पत्र आपका जरूर आने वाला है board exam में। नहीं विश्वास है तो कोई भी आप जो है पाँच मॉडल पेपर ले लीजिए, कोई भी आप जो है प्रीवियस ईयर पाँच क्वेश्चन पेपर लीजिए या अनसॉल्व पेपर खरीद कर देख लीजिए, उसमें ये ज़रूर लिखा रहेगा पत्र लेखन में प्रवक्ता पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र, अर्थात नियुक्ति हेतु हेतु आवेदन पत्र आपका हर साल आता है। अब ऐसे में सवाल उठता है कि हम इन सारी चीज़ों को याद कैसे करके जाएं ताकि एग्ज़ाम में पहुंचते ही पूरा का पूरा वहाँ पर जैसे यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं वो छाप दें। कुछ भी नहीं करना है, ध्यान से सुनिए, जो बता रहा हूँ वो चीज़ वहाँ पर कर दीजिएगा, आपका प्रार्थना पत्र या आवेदन पत्र तैयार हो जाएगा। आप किसके लिए लिख रहे हैं पहले ये समझिए। तो आप नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र लिख रहे हैं, किस पद के लिए ये नियुक्ति आप पाना चाहते हैं? प्रयोक्ता, प्रवक्ता, प्रवक्ता मतलब लेक्चरर। तो आप ये बताइए, आप लेक्चरर बनने जा रहे हैं किसी जो है महाविद्यालय में बनने जा रहे हैं या विद्यालय में बनने जा रहे हैं, तो ये इस इसकी जो नियुक्ति है वो कोई शिक्षा का अधिकारी ही करने वाला है। तो शुरुआत में सेवा में शिक्षा निदेशक लखनऊ जो भी है, जहाँ के लिए भी आप लिख रहे हैं, तो सेवा में शिक्षा निदेशक लखनऊ। फिर आप हेडिंग डालिए विषय, किस टॉपिक पर आप जो है पत्र लिख रहे हैं, प्रवक्ता पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र, कोई दिक्कत नहीं। फिर उसके बाद आप जो है जब प्रवक्ता बनने जा रहे हैं तो अपनी क्वालिफिकेशन बताएंगे और यह भी बताएंगे कि आपको कैसे पता कि इसके लिए आवेदन करना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, दिनांक 11 मार्च सन 2023 के हिंदुस्तान टाइम्स में प्रकाशित आपके विज्ञापन के उत्तर में मैं हिंदी के प्रवक्ता पद के रिक्त स्थान हेतु आवेदन जो है कर रहा हूँ। मतलब जो है जो ये शिक्षा निदेशक प्रवक्ता भर्ती परीक्षा करवा रहा है उसमें जो है एक हिंदुस्तान टाइम्स पेपर है उसमें प्रकाशित किया गया था, छापा गया था विज्ञापन में, और उसी के उत्तर में मैं जो है हिंदी हिंदी के प्रवक्ता पद के लिए जो रिक्त स्थान है उसके लिए आवेदन कर रहा हूँ। तो ये आप यहाँ पर बताएंगे इतना। उसके बाद मेरी शैक्षणिक योग्यताओं एवं अन्य जानकारियों का विवरण निम्नवत है। मतलब मैं कितना पढ़ा लिखा हूँ और मेरी क्या जानकारियाँ हैं वो मैं यहाँ पर नीचे लिखित रूप में लिख रहा हूँ। ठीक, अच्छा नाम भैया आपका नाम क्या है? राजेश सिंह। पिता का नाम क्या है? मुन्ना लाल सिंह। अब ये ज़रूरी नहीं कि आप यही एज it is छापोगे, कुछ भी लिख दो। जन्मतिथि चार दस उन्नीस सौ नब्बे, स्थायी पता नौ अठारह श्यामनगर देहरादून। इसके अलावा आप प्रयागराज लिख सकते हैं, जो भी आपको समझ में आए ये यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। ये तो हो गया संक्षिप्त जानकारी उस व्यक्ति के बारे में।
फिर शैक्षणिक योग्यताएं, वो क्या-क्या पढ़ा है और कहाँ तक पढ़ा है। तो हाई स्कूल उसने 2005 में किया, प्रथम श्रेणी में फर्स्ट डिवीज़न पास हुआ है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड था उसका। इंटरमीडिएट 2007 में प्राप्त पास किया है, प्रथम श्रेणी फर्स्ट डिवीज़न, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ये है। बीए के भी जो है द्वितीय श्रेणी में उन्होंने प्राप्त किया। यहाँ शिक्षा परिषद आप चेंज कर सकते हो, आपको विद्या मिल जाएगा, आप देखकर यहाँ से चेंज कर सकते हो या यही लिख देना। बीएड 2012 में किया, द्वितीय श्रेणी में बीएड भी इसने प्राप्त पास किया है। आप प्रथम श्रेणी लिख दीजिए, क्या वो आपको मना करेगा कि आप प्रथम श्रेणी क्यों लिख रहे हैं? कुछ भी आप यहाँ पर लिखेंगे तो ज़रूर फिर ये लिख दीजिए। एमए अगर आप वो, वो व्यक्ति किया है तो एमए का यहाँ पर विवरण देगा, अगर नहीं किया है तो नहीं देगा। लिख दिया है तो कुछ ना कुछ यहाँ पर लिख दीजिए कि हमें इस सन में प्राप्त किए, पास किया, इस श्रेणी में और इस बोर्ड से हमने पास किया। ठीक, तो ये शैक्षणिक योग्यताएं उस व्यक्ति की हो गई। एक बार रिपीट कर देते हैं, उसके बाद भी अभी और है, अभी इतने पर लिखकर चले जाओगे तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। सबसे पहले आपको जिसके लिए पत्र लिखना है क्या लिखोगे, सेवा में शिक्षा निदेशक लखनऊ, विषय डालोगे प्रवक्ता पद हेतु, प्रवक्ता पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र। महोदय, 11 मार्च 2023 के हिंदुस्तान टाइम्स में प्रकाशित आपके विज्ञापन के उत्तर में मैं हिंदी के प्रवक्ता पद के लिए प्रवक्ता पद के रिक्त स्थान हेतु आवेदन कर रहा हूँ। मेरी शैक्षणिक योग्यताओं एवं अन्य जानकारियों का विवरण निम्नवत है। नाम लिखा है, पिता का नाम लिखा है, जन्मतिथि लिखी है और स्थायी पता लिखा है। फिर ये शैक्षणिक योग्यताएं यहाँ पर लिख दी गई हैं। इतना होने के बाद जो है थोड़ा सा लास्ट में आपको और लिखना है। अगर आप इतना लिख देंगे तो निश्चित तौर पर आपको पूरा का पूरा एग्जामिनर से नंबर मिल जाएगा। क्या लिखा है, अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मेरी शैक्षणिक योग्यताओं एवं संबंधित अनुलग्नकों को देखने और विचारने के पश्चात मुझे हिंदी शिक्षक के रूप में बच्चों व राष्ट्र की सेवा करने का अवसर प्रदान किया जाए। धन्यवाद। दिनांक आवेदक का अगर आप नाम यहाँ पर लिखना चाहते हो तो लिख देना या फिर ऐसे ही रख देना। तो ऐसी और वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।